Hello everyone, welcome to my channel Learn with Fayeja. आज का हमारा टॉपिक रहेगा पेनाइल पैप्यूल्स पे, यानी कि मेंस के जो प्राइवेट पार्ट है उसका जो शीर्ष है यानी कि हेड का पोर्शन है वहाँ पे पेनाइल के शीर्ष के ऊपर के पोर्शन में दाने दाने जैसा फॉर्मेशन दिखने लगता है। तो इसके बेसिस पे आज का हमारा टॉपिक है। तो चलिए सीखते हैं कि आज हम क्या टॉपिक कवर करेंगे। Hello everyone, welcome to my channel Learn with Fayeja. आज का हमारा टॉपिक रहेगा पेनाइल पैप्यूल्स पे, यानी कि मेंस के जो प्राइवेट पार्ट है उसका जो शीर्ष है यानी कि हेड है वहाँ पे दाने दाने जैसा फॉर्मेशन जो हो रहा है उसके बेसिस पे आज का हमारा टॉपिक रहेगा। ये जो दाना दाने दाने जैसा दिख रहा है ये फॉर्मेशन प्राइवेट पार्ट्स के शीर्ष यानी कि हेड पोर्शन में होता है। तो चलिए आज हम देखते हैं कि आज हम क्या क्या सीखेंगे। Basics of penile papules, causes, symptoms and treatment. तो ये जो सारे चैप्टर्स है वो आज हम करें कवर करेंगे पेनाइल पेप्यूल्स के बारे में। तो सबसे पहले बेसिक से हम देखें तो पेनाइल पेप्यूल्स वो स्मॉल साइज के होते हैं, स्किन कलर्ड बम्प्स है and non cancerogenous growth that appears on the head of men's private part. अगर यहाँ पे हम देखें तो ये जो है वो स्मॉल स्मॉल साइज़ में अवेलेबल्स है। यहाँ पे आप देख रहे हैं, यहाँ पे ये छोटे छोटे स्मॉल स्मॉल साइज़ में पेप्यूल्स बने हुए हैं। अब ये इसका जो कलर है वो स्किन कलर का है, लेकिन आ, ये जो है वो नॉन कैंसरस कैंसरस है, यानी कि कैंसरोजेनिक इफेक्ट नहीं देता है। उसका आ, जो ग्रोथ हो रहा है उससे मेल के जो प्राइवेट पार्ट है वहाँ पे कोई इन्फेक्शंस नहीं हो, होगा। अब हम देखें तो पेनाइल पेप्यूल्स जो नाम है उसका, उसे मेडिकल टर्म में हिस्टोडोइड पेपिलोमा कहा जाता है। Now their size and colours can vary across individual. अगर यहाँ पे हम देखें तो डिफरेंट डिफरेंट साइज में वो जो पेप्यूल्स है वो होते हैं, डिफरेंट डिफरेंट वेराइटीज़ में होते हैं, उसका कलर भी डिफरेंट डिफरेंट होता है according to different different mens. It measures between one to four millilitre in diameter. ये जो इसका जो डायमीटर है पेप्यूल्स का वो कितना है, वन टू फोर मिलीमीटर तक का है। Now causes के बारे में देखें कि ये जो पेनाइल पेप्यूल्स है उसकी कौन कौन से कोजेज रहते हैं। No any cause find for penile papules. Penile papule के कोई भी uh, ऐसे कोजेज फाइंड नहीं हुए हैं अभी तक, because they aren't harmful, because वो हार्मफुल नहीं है, वो एक नॉर्मल जेनेटिकली ग्रोथ है उसका, इट्स नॉर्मल एनाटॉमिकल वेरिएंट. तो डिफरेंट डिफरेंट मेंस में डिफरेंट डिफरेंट वेरिएंट्स होते हैं। किसी को पेनाइल पेप्यूल्स होते हैं, किसी को पेनाइल पेप्यूल्स नहीं होते हैं, किसी का ग्रोथ ओवर ग्रोथ होता है या फिर किसी को स्मॉल अमाउंट में रहता है।
Then it can not be pass from person to person during physical activities. आप फिजिकल एक्टिविटी कोई कर रहे हैं तो ये जो पेनाइल पैप्यूल्स है वो पर्सन टू पर्सन फैलता नहीं है। नाउ सिम्टम्स, पेनाइल पैप्यूल्स जो है उसके यूजुअली कोई सिम्टम्स नहीं है, लेकिन आ, अगर इसके सिम्टम्स से, अगर ऐसे पैप्यूल्स के जो दाने हैं उसे देखने से क्या होगा कि मेन को लैक ऑफ कॉन्फिडेंस होगा। जब भी आप फिजिकल एक्टिविटी कर रहे हैं तो उसके उसके कारण अलग जो कॉन्फिडेंस लेवल है वो लेक हो जाता है। अगर वो कॉन्फिडेंस लेवल लेक हो गया तो मेन में इनफर्टिलिटी की प्रॉब्लम हो सकती है। नाउ वीडियो के बीच में मैं आपको बताना चाहती हूँ कि हमारा एक एनाटॉमी एंड फिजियोलॉजी का कोर्स है जिसकी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। आप वहाँ से हमारा जो कोर्स है वो परचेस कर सकते हैं। ऐसे ही एजुकेशनल वीडियो आपको अच्छे लगते हैं तो आप हमारी लिंक से डायरेक्ट हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। नाउ uh, अब हम हमारे टॉपिक पे वापस से आते हैं कि पेनाइल पेप्यूल्स जो है उसकी ट्रीटमेंट क्या है। उसकी uh, कोई स्पेसिफिक ट्रीटमेंट नहीं है, लेकिन कार्बन डाइऑक्साइड लेज़र वेपोराइजेशन की एक थेरापी है वो आप ले सकते हैं। अगर यहाँ पे हम देखें तो सी ओ टू लेज़र वेपोरेशन यानी कि जो पेप्यूल्स बनते हैं उसे लेज़र से कट आउट किया जाता है, लेज़र इंसिजन किया जाता है। देन इलेक्ट्रो सर्जरी एंड उसके बाद है क्रायोथेरापी। नाउ अब हम क्रायोथेरापी को समझे तो क्रायोथेरापी क्या है। क्रायोथेरापी एक ऐसी ट्रीटमेंट है जहाँ पे फ्रीज या फिर कोल्ड जो एरिया है वहाँ पे मेंस को जाना होता है और उसकी कोल्ड इफेक्ट से, फ्रीजिंग इफेक्ट से जो पेप्यूल्स बन रहे हैं वो उसे डिस्ट्रॉय करेगा। एंड then इलेक्ट्रो सर्जरी भी आप करवा सकते हैं। सर्जरी से ये जो पेनाइल पेप्यूल्स है वो डिस्ट्रॉय हो जाते हैं। Now safety advice, penile papules जो है उसकी सेफ्टी एडवाइस क्या क्या है कि पर्सनल हाइजीन, आपको पर्सनल जो हाइजीन है वो रखनी होती है। Simply use Dettol water during bathing to keep that area clean. आप अगर बाथिंग कर रहे हैं तो उस दौरान डेटॉल वाटर से आपको आपके जो प्राइवेट पार्ट्स है उसे कम्प्लीटली क्लीन रखना चाहिए। Don't use any OTC cream, यानी कि ओवर द काउंटर आप आ, अगर मेडिसिन मेडिकल शॉप पे जा रहे हैं, do not use any OTC creams like antifungal, antiseptic and antibacterial. अगर आप मेडिकल स्टोर पे जा रहे हैं, ओटीसी यानी कि over the counter, direct prescription के बगैर जो मेडिकेशन हम लेते हैं उसे ओटीसी प्रोडक्ट कहते हैं। तो हमें ऐसी कोई भी एंटीसेप्टिक या एंटीफंगल या एंटीबैक्टीरियल क्रीम यूज़ नहीं करनी है।
PPP यानी pearly penile papules does not cause any side effects on reproductive health of male. वो ये जो पेनाइल पैप्युल्स है वो रिप्रोडक्टिव जो हेल्थ है मेल की, यानी कि जो फर्टिलिटी है, जो फर्टिलाइज जो सेल है, जो स्पर्म सेल्स है, उसमें कोई कॉजेस नहीं देता है। It just one type of anatomical structure and doesn't affect on physiological functions of male reproductive system. तो उसकी जो फिजियोलॉजिकल जो फंक्शंस हैं मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम की, उसे भी वो कोई अफेक्ट नहीं करेगा। अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा तो आपको मेरा ये वीडियो भी अच्छा लगेगा, तो आप ये मेरा जो वीडियो है वो ज़रूर से देखें। ऐसे ही एजुकेशनल वीडियोस और डिजीज़ डिसऑर्डर्स के बारे में अगर आपको जानना है तो आप हमारी चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं या फिर हमारी जो ऐप है वहाँ से आप हमारा कोर्स परचेस कर सकते हैं। Thank you for watching my video.